नमस्कार दोस्तों, fundamental investor channel में मैं आप सभी लोगों का दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम Dolat Investments कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं। बहुत ही क्वालिटी कंपनी है, बहुत कम दिनों में बहुत ज़्यादा रिटर्न जनरेट करके दिया। अगर आज के दिन में देखा जाए तो लगभग यहाँ पे देख सकते हैं 18% का रिटर्न एक ही दिन में दिया हुआ है। हमने इसको लगभग अपने telegram channel पे भी डाला हुआ था जब 6% अप था, उसके बाद ये 12% जंप किया। तो मुझे लगता है 12% जब मतलब बैंक 2 साल में उतना रिटर्न देती है, वहाँ पे हमने आपको एक ही दिन में यहाँ पे रिटर्न जनरेट करके दिया। बट इसकी बात अलग अलग से करूंगा। पहले इस कंपनी के बारे में बात करने, कंपनी बहुत ही ज़्यादा अंडर वैल्यूड लोगों को लग रही है, लोग कंटिन्यूसली बाय करते जा रहे हैं। यस एब्सोल्युटली करेंगे, क्यों नहीं। यहाँ पे लगभग नाइन, अ, नाइन्टी रुपीज़ से भी ऊपर जब क्रॉस किया था तभी हमने रिकमेंडेशन भी दे दिया था, और अब लगभग क्लोजिंग हुआ है इसका बहुत हाई पे 114 पे। सो मुझे लगता है कंपनी अभी भी अंडर वैल्यूड है। इसके रीजंस कुछ बताऊंगा और क्यों हमें खरीदना है और कितना तक खरीदना है, टारगेट और स्टॉप लॉस दोनों के बारे में बात करेंगे। दोस्तों इसके टेक्निकल देख ही रहे पर फंडामेंटल्स भी देखेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे telegram channel पे ज्वाइन नहीं हुए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो ज्वाइन हो जाइएगा। बहुत अच्छे अच्छे खासे मैं stocks बताता हूँ। बहुत लोग मुझे पूछ रहे थे भाई किस शेयर में एग्जिट लेना है। सो यहाँ पे मैंने चार्ट बता दिया था, लगभग B A, Bright Brothers 59% earn हो चुका है, वहाँ पे आप एग्जिट ले सकते हैं। बी ए पैक वहाँ 500% जनरेट हो चुकी है, वहाँ पे भी एग्जिट ले सकते हैं। बेटेक्स इंडिया में भी एग्जिट ले सकते हैं। सो ये जितने stocks मैंने यहाँ पे दिए हुए हैं उनमें आप एग्जिट ले सकते हो। और बहुत सारे stocks भी यहाँ पे अच्छे खासे रिकमेंडेशन थे हमारे, वो बहुत अच्छे अच्छे चले। लगभग ये ए बी मनी है, आदित्य बिरला मनी, लगभग 43 रुपीज़ से 88 चला, इसमें डबल पैसा अपना जनरेट हुआ, इसमें आप एग्जिट ले लीजिए दोस्तों। एरिस एग्रो मैंने कल ही वीडियो में बताया था बाय करने को, लगभग, आ, क्लोजिंग हुआ उसका 11% हाई। तो मुझे लगता है आपने अगर वीडियो नहीं देखी तो उसका भी आप देख सकते हैं, अपने चैनल पर पड़ी हुई है। और उसके साथ एक और शेयर बताया, वो भी अच्छा खासा है, वो अभी नहीं कल अच्छा खासा गेन तो करेगा। और बहुत सारे stocks है देखिए अच्छे खासे खासे चल रहे हैं। और Dolat Investments का आगे जो आज हमने रिकमेंडेशन किया था, ये, ये रहा Dolat Investments. मैंने कहा, कहा था आइज ऑन दौलत। सो यहाँ पे देख सकते हैं Dolat Investments तब लगभग ज़्यादा नहीं था, आइज ऑन दौलत तब लगभग सिर्फ और सिर्फ 6% गेन था। उसके बाद जब क्लोजिंग हुआ तब देख रहे 18% से भी ज़्यादा का यहाँ पे क्लोजिंग हुआ और हमने उसका स्क्रीनशॉट भी डाल रखा था। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में telegram channel का लिंक है, आप वहाँ पे ज्वाइन हो जाइए ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमा सकें। तो अभी ये रहा इसका सिंपल सिंपल व्यू। अगर बात करेंगे कंपनी के, क्यों मैंने तब रिकमेंडेशन दिया था, लगभग ये जो वेव था ना, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक, तो हमने लगभग 18-19 के पास इसका, अ, रिकमेंडेशन दिया था। एक अच्छा खासा ब्रेकआउट, जो डायरेक्ट ब्रेकआउट हम हमेशा कहते हैं, और देखिए ना वॉल्यूम क्या क्रिएट हो रहा था। इसी दिन मैंने कहा था कि भाई जिस तरह से इसमें वॉल्यूम क्रिएट हो रहे हैं वो बहुत ज़्यादा से ज़्यादा गेन कर सकता है। बहुत सारे मुझे लोग राज पूछते भाई इंडिकेटर कौन से लगाते हो। stockmarket training अपना जो दूसरा चैनल है उस पर मैंने बताया हुआ, पूरा वीडियो करके बताया हुआ, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ पे आप चेकआउट कर लीजिए। लगभग देख सकते हैं 80 रुपीज़ के आसपास का शेयर लगभग 114 जा रहा है, मतलब वो भी कितने दिनों में, सिर्फ 5 सेशन में, 5 दिन में इतना ज़्यादा रिटर्न जनरेट करके दे रहा है। तो आपको अगर अच्छा लग रहा है ये सब तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कीजिए। अभी कम, अभी ये तो हो गया टेक्निकल्स कंपनी के, मुझे अच्छा लग रहा है यहाँ पे लगभग लॉन्ग भी मैंने पोजीशन बना रखा था, बट अभी बात करते हैं फंडामेंटल्स के बारे में, ठीक है। फंडामेंटल्स कितना स्ट्रॉन्ग है। फर्स्ट अगर बात की जाए इस कंपनी के बारे में तो ये कंपनी लगभग trading and securities and shares commodities में ट्रेड कर रही है। तो मुझे लगता है फर्स्ट अभी इनका बोलते हैं ना क्या होता है, वो चालू हो गया, टाइम चालू हो गया है। अभी इसका फर्स्ट रीज़न है लोग ज़्यादा से ज़्यादा स्टॉक मार्केट के, स्टॉक मार्केट में अट्रैक्ट हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि लोगों को फ्री का पैसा, मतलब जो कम टाइम में ज़्यादा पैसा होता है ना, वो चाहिए। इंडिया में सीन ही यही है भाई। जो वॉरेन बफेट है उन, उनका लगभग जो सी ए जी आर है वो 24% है पर ईयर अगर एवरेज पकड़े तो। और इंडिया के लोगों को दो दिन में तीन बैलेंस शीट पढ़ के चौथे दिन में पैसे लगा के पांचवें दिन में करोड़पति बनना होता है। So that was a very wrong. जब रॉन्ग होता है ना वो ऑटोमेटिकली ऐसी इन्वेस्टमेंट्स के पास चले जाते हैं, क्योंकि उनको पैसा कमाना ही है। यहाँ पे ट्वेंटी थर्टी परसेंट भी उनको गेन होता है तभी वो स्टिल एंजॉय कर सकते हैं, बट नहीं, एक्सपेक्टेशन इतने ज़्यादा रखेंगे कि पूछिए मत। बट बात करेंगे कंपनी के बारे में तो यहाँ पे देख सकते हैं लगभग कंपनी अंडर वैल्यूड तो है ही, लगभग 1707 करोड़ का मार्केट कैप है, 97 का मतलब इसका करंट प्राइस था जो कि अभी अपडेट नहीं हुआ, अपडेट होने के बाद 114 हो जाएगा, जो कि ऑल टाइम हाई पे दिखाई देगा। स्टॉक पे देखिए लगभग 11 का है, जो कि कुछ ज़्यादा ओवर वैल्यूड शेयर नहीं बता रहा है। डिविडेंड इन्होंने लगभग कुछ बहुत कम, मतलब कुछ भी नहीं दिया, ऐसा कह सकता है। लगभग फ्री कैश फ्लो एक करोड़ का है कंपनी के पास, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर फ्री कैश फ्लो कंपनी के पास नहीं रहा तो इन्वेस्टमेंट्स कंपनी में इन्वेस्ट इन्वेस्ट नहीं करना है, या फिर बैंक में भी, या फिर किसी भी चीज़ में जहाँ पे पैसे का लेन देन ज़्यादा है, या फिर पैसे से सब चीज़ें हो रही है, जहाँ पे पैसे से ही पैसा बनाया जाता है, मतलब मशीनरी वगैरह की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, इनको अगर पैसा बनाना है तो पैसे की ज़रूरत पड़ेगी। तो मुझे लगता है यहाँ पे फ्री कैश फ्लो जब तक किसी भी कंपनी का या फिर बैंक का फ्री कैश फ्लो अच्छा खासा नहीं हो तब तक आपको इन्वेस्टमेंट्स नहीं करनी है उसमें। इनकी प्रमोटर होल्डिंग 74% है, जो कि बताती है कि भाई हम हमारे कंपनी में बिलीव करते हैं और हम हमारी कंपनी को ज़्यादा बेचने नहीं वाले, जैसे कि येस बैंक हो गया, उन्होंने बहुत सारी कंपनी को बेच दिया, या फिर सुजलॉन हो गया 94% पब्लिक शेयर होल्डिंग है, या फिर विकास लाइफ या विकास लाइफ केयर या फिर विकास इकोटेक्स, वो कंपनी में क्या है सबसे ज़्यादा प्रमोटर होल्डिंग पब्लिक के पास जा, सॉरी शेयर होल्डिंग पब्लिक के पास जा चुकी है और लगभग प्रमोटर होल्डिंग के पास कुछ बचा ही नहीं है। और जब तक प्रमोटर होल्डिंग के पास कुछ बचा नहीं है तो वो बहुत बड़े बड़े डिसीजंस डायरेक्टली नहीं, नहीं ले सकते, वो डरेंगे पहले तो, क्योंकि भाई मार्केट क्या रिएक्ट करेगी या फिर पब्लिक क्या रिएक्ट करेगी उसके हिसाब से बाइंग सेलिंग होगी। कुछ भी गलत होता है तो लोग इतने बेच देंगे कि कंपनी की कमर भी टूट सकती है, क्योंकि जितनी कंपनी के शेयर की प्राइस डाउन होगी उतनी ही कंपनी की वैल्यूएशन डाउन होगी। अगर बात करेंगे कंपनी के प्रॉफिट्स में तो ये देख सकते हैं पिछले साल से इस साल कंपनी ने लगभग बहुत बड़ा जंप किया है, लगभग 71 करोड़ से one one, one four seven मतलब एक सौ सैंतालीस करोड़ का प्रॉफिट किया है, जो कि बहुत ज़्यादा है, लगभग पिछले साल से इस साल डबल है। ठीक है दोस्तों, डबल प्रॉफिट किया 100%। और अगर बात की जाए सेल्स में तो सेल्स में भी इन्होंने बहुत अच्छा खासा गेन किया, डबल से भी ज़्यादा यहाँ पे सेल्स में भी इनके गेन हुए, लगभग 93 करोड़ से 198 करोड़। सो बात की जाए इनके ऑपरेटिंग मार्जिन के बारे में, सो ये बहुत क्वालिटी है भाई, I just love that यार कि इतने कड़क क्वालिटी अगर आपको ऑपरेटिंग मार्जिन किस कंपनी में मिल रहे हैं तो आप उसे छोड़ना नहीं चाहिए मुझे लगता है। 77 से 82 रुपीज़। अभी मुझे बताइए यार 82 का जो मार्जिन रख रहा है उस कंपनी में क्या फ्री कैश फ्लो की दिक्कत हो सकती है भाई, लोगों के पैसे से खुद का पैसा बनाना है, ईजी है ना? इतना भी ईजी नहीं है एक्चुअली, क्योंकि देखिए किसी का पैसा लेके बाद में बहुत टेंशन हो जाता है। दोस्तों यहाँ पे देखा जाए इनका जो इंटरेस्ट है ना, वो पिछले साल से इस साल इन्होंने ज़्यादा पे किया है नाइन करोड़। तो मुझे लगता है यहाँ पे इन्होंने अपना बोरोइंग भी बढ़ा हुआ बढ़ाया हुआ है, वो तो हम नीचे दिखेंगे, पर अदर इनकम्स भी बढ़ गई है, मतलब यहाँ पे इन्होंने इन्वेस्टमेंट्स भी बढ़ाई है। सो अगर बात करेंगे कंपनी के मेन थीम के बारे में, जो कि होता है ईपीएस, कंपनी का four point zero four percent से फोर पॉइंट फोर से एट पॉइंट थ्री फोर का हो चुका है, जो कि बहुत क्वालिटी गेन है। दोस्तों ये अच्छे खासे मतलब होते हैं ना इंडिकेटर्स कि यार कंपनी अच्छी करने वाली फ्यूचर में, यही होते हैं कि भाई कंपनी के प्रॉफिट्स बढ़ रहे, कंपनी के मार्जिन बढ़ रहे, कंपनी का ईपीएस बढ़ रहा है, कंपनी का पी लो है। सो यही है कि भाई हम अच्छे अच्छे शेयर ढूंढ सकते हैं। अभी सीन ये है कि लोगों को ये भी नहीं देखना है, और लोगों को बस क्या चाहिए बताएगा, फ्री का Stocks चाहिए जो कि ज़्यादा से ज़्यादा गेन करके दे। मुझे बताओ यार कितने लोगों ने सौ से ज़्यादा एनुअल रिपोर्ट्स पढ़े? प्लीज़ यार अगर जिन्होंने भी पढ़ा होगा ना सौ से ज़्यादा एनुअल रिपोर्ट्स, मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना यार कि हाँ भाई हमने पढ़ा है, भाई बहुत अच्छा है यार। और मुझे ये भी सीन है कि मुझे ये भी बता देना कि भाई लोगों में जो ज़्यादा इतना मतलब आ, क्या कहते हैं उसे कि भाई इतना ज़्यादा लालच है जो पैसे कमाने के बारे में होता है। ठीक है, एक लालच अच्छी जगह है, एक देखिए दो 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 तरीके लालच, एक अच्छा होता है एक बुरा होता है, पर हमने बुरा का साथ नहीं देना है। सीन ऐसा है, अगर हम समझिए किसी शेयर को बावन रुपये में बाय कर रहे हैं और उसका एक्सपेक्टेशन हम दो सौ रुपये रखते हैं, सो इट्स ओके, पर उसी से हमको कंपनी के बारे में कुछ पता ही नहीं है, कंपनी क्या कर रही है पता ही नहीं है, और उससे अगर एक्सपेक्टेशन दो सौ का रख रहे हैं तो वो गलत है यार, क्योंकि तुम्हें पता नहीं कंपनी क्या कर रही है और आगे क्या करेगी, पता नहीं वो पा, पा, बावन रुपये की कंपनी पाँच रुपये कब हो जाए। ठीक है, जब तक कंपनी के बारे में कुछ समझ नहीं जाते तब तक इन्वेस्ट करना बहुत गलत है। जैसे कि दोस्तों मैंने कहा कि कंपनी ने लगभग अपनी इंटरेस्ट ज़्यादा पे किया है, सो यहाँ पे बोरोइंग बड़ी होगी, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी की बोरोइंग बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, लगभग 104 करोड़ की बोरोइंग बढ़ाई है। बट अगर देखे जाए रिजर्व्स भी कंपनी ने बहुत क्वालिटी मैनेज कर रखे है, 202 करोड़ से 346 करोड़। सो ये होती है कंपनी में कंसिस्टेंसी कि भाई अच्छे खासे ग्रोथ के साथ ऑटोमेटिकली जा रहे हैं। अभी इसकी शेयर की प्राइस बहुत दिनों से लगभग दो सालों से पचास के ऊपर नहीं जा रही, जाती थी सत्तर के आसपास वापस नीचे आती थी। सो दोस्तों ये होता है कि अगर आप कंटिन्यूसली कंपनी में बगैर ज़्यादा टेंशन लिए, आपको पता है कंपनी अच्छा करने वाले, अगर उसमें इन्वेस्ट करते हो तो एब्सोल्युटली वो रिटर्न जनरेट करके देते हैं। देखा जाए यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी कंपनी ने घटाई है, पर अगर ऊपर देखा जाए तो उनके अदर इनकम्स बढ़े हैं, और उसमें क्या किया इन्होंने अदर इन्वेस्टमेंट्स घटा के अपने अदर असेट्स बहुत ज़्यादा खरीद लिए, लगभग टेन एक्स मतलब एक हज़ार परसेंट से भी ज़्यादा के इनके असेट्स बढ़ चुके हैं सिर्फ एक ही ईयर में। ये देखिए यहाँ पे। सो मुझे लगता है कंपनी में और भी ग्रोथ ज़्यादा आने वाली है, क्योंकि जितने असेट ज़्यादा बढ़ते हैं उतने ही कंपनी को ज़्यादा यहाँ पे वैल्यूएशन मिलता है। और अगर वैल्यूएशन के हिसाब से कंपनी देखी जाए तो बहुत अंडर वैल्यूड मुझे लगती है। अभी भी शेयर होल्डिंग पैटर्न में देखा जाए तो यहाँ पे F I S D I S का कोई सीन ही नहीं है, पकड़े थे वो भी जीरो जीरो हो चुके हैं। अगर बात की जाए पब्लिक शेयर होल्डिंग की twenty five point five one percent की है, जो कि अच्छी खासी है, बहुत ज़्यादा फोर्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट के ऊपर पब्लिक चले जाए तो उसमें इन्वेस्ट करना व्यर्थ है। अभी एक सीन ऐसा है कि दो तरीके होते हैं आपको एनालिसिस करने का शेयर होल्डिंग पैटर्न के।
अगर आपके पास प्रमोटर होल्डिंग बहुत ज़्यादा है और अच्छी खासी कंसिस्टेंसी कंपनी है तो आप उसमें इन्वेस्ट कीजिए। सेकेंड थिंग, अगर आपको प्रमोटर होल्डिंग बहुत ज़्यादा लग रही है और सिर्फ प्रमोटर, प्रमोटर होल्डिंग बोल रहा हूँ, पब्लिक शेयर होल्डिंग बहुत ज़्यादा लग रही है और प्रमोटर होल्डिंग सिर्फ 12-15% है और पब्लिक शेयर होल्डिंग लगभग 80-85% है। सो, लोगों के सेंटिमेंट समझो तब कि भाई लोग क्या सोच रहे हैं इस कंपनी के बारे में। लोगों के रिव्यूज़ देखो, बहुत stocks के अंडर रिव्यू आते हैं, मनी कंट्रोल में भी अगर आप स्टॉक का नाम डालते हो तो नीचे रिव्यू आते हैं उसके बारे में। सो, वो समझो, उसके बारे में अगर आप जान गए कि कैसे लोग रिव्यू देते हैं, उस पर भी आप बहुत अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। वो कहते हैं ना, common sense investing is the best investing. So मुझे वही लगता है इसके बारे में भी। सो ये कंपनी बहुत अंडर वैल्यूड है, आप इसमें इन्वेस्टमेंट्स करके ज़्यादा से ज़्यादा पैसा गेन कर सकते हैं। मेरा टारगेट इसमें वन फिफ्टी रुपीज़ का है। अभी भी ध्यान दे रहा हूँ कि मेरा टारगेट इसमें वन फिफ्टी रुपीज़ का है। मैंने कहा भले दो दो सौ रुपये, बट ये टाइम जाएगा फिर ये दो सौ रुपये क्रॉस करने में जाएगा, बट टाइम लेगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। इस कंपनी के बारे में और भी मैं इन्फॉर्मेशन आने वाले टाइम में ज़रूर लाऊंगा। इन डिटेल एनालिसिस करेंगे, एनुअल रिपोर्ट्स दस बारह साल के इसके निकाल के दिखाऊंगा कि भाई क्या क्या कंपनी ने किया है। वो तो अगली वीडियो रहेगी, पर बहुत बड़ी वीडियो रहेगी मुझे लगता है। और आज के लिए तो इतना ही, तब तक के लिए चलिए भाई यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है, उसको भी सब्सक्राइब चैनल ज्वाइन कर लीजिए। और दूसरा channel stock market invest, stock market training, उसको भी सब्सक्राइब करके उसके भी दो तीन वीडियोज अच्छी खासी है वो भी देख लेना दोस्तों।